Remedial Classes मैं naveensaxena आपका स्वागत करता हूं। english grammar की जो क्लासेस हमारी चल रही हैं, जो सीरीज चल रही हैं, उसमें आज का हमारा टॉपिक है पैरोनिम्स। ओके, पैरोनिम्स क्या होते, होते हैं? ऐसे वर्ड्स हैं जिनका जो ओरिजिन है वो सेम किसी वर्ड से हुआ है। ठीक है ना, जो वर्ड्स बनते हैं तो English के अंदर जो भी वर्ड्स बने हैं तो अलग-अलग जो वर्ड्स बने हैं उनका जो ओरिजिन है वो किसी एक वर्ड से हुआ है। ठीक है, तो ऐसे हम आज वर्ड्स पढ़ने वाले हैं जिनका ओरिजिन एक ही तरह के वर्ड से हुआ है, उनका जो मीनिंग है वो डिफरेंट भी हो सकता है और काफ़ी कुछ मिलता जुलता भी हो सकता है। ठीक है, तो बेसिक बात यह है कि इनका जो ओरिजिन है वो एक ही वर्ड से हुआ है। ठीक है, लेकिन वो वर्ड्स कुछ अलग-अलग तरीके से सेंटेंसेस में यूज़ में आते हैं। ठीक है, अगर हम अच्छे से English बोलना या लिखना चाहते हैं और हमारी English को काफ़ी इफेक्टिव बनाना चाहते हैं तो हमें इन वर्ड्स को जानना ज़रूरी है और हमें समझना ही चाहिए। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आर्टिस्ट, आर्टिजन और आर्टिस्ट। तो ये जो तीनों वर्ड हैं वो A R T art word से बने हुए हैं। ओके, तो आप देख रहे हैं जो इनकी शुरुआत हो रही है A R T, A R T, A R T. ठीक है, आगे की स्पेलिंग्स में इनमें डिफरेंस है। ठीक है, अब जो फर्स्ट हमारा वर्ड है आर्टिस्ट, उसका मीनिंग होता है one who skilled in fine arts. ठीक है, यानी वो व्यक्ति जो किसी फाइन आर्ट्स में, मींस पेंटिंग हो सकता है, पोइट्री हो सकता है, ठीक है, इसमें वो स्किल्ड है, निपुण है, वो कहलाता है आर्टिस्ट। ओके, आर्टिजन जो होता है one who practices some handicrafts, means वो कुछ चीजें बनाता है। ठीक है, कुछ मटेरियल से वो कुछ चीजें बनाता है, वो आर्टिजन कहलाता है। ओके, और थर्ड जो हमारा है artist, a performer in singing और डांसिंग। ठीक है, यानी सिंगिंग या डांसिंग करता है वो आर्टिस्ट है। अब किस तरीके से हम इस इनको सेंटेंसेस में यूज करते हैं वो हम देखते हैं। A poet is an artist. एक पोइट जो होता है वो क्या है? आर्टिस्ट है, बिकॉज वो पोइट्री करता है, तो ये एक फाइन आर्ट का सब्जेक्ट हो गया। ठीक है, तो स्पेलिंग का आप जरूर ध्यान रखें, अंडरलाइन वर्ड को देखें किस तरीके से वो यूज में लिया गया है। ठीक है, तो आप भी इस तरीके के सेंटेंस बना सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि ये जो वर्ड्स हैं ये आपको अच्छे से लर्न हो जाएंगे। ओके, सेकंड सेंटेंस हम देख लेते हैं। A potter is an artisan. एक पॉटर क्या होता है? आर्टिजन होता है, यानी पॉटर जो बर्तन बनाता है, कुम्हार जिसको हम कहते हैं, ठीक है, मिट्टी के बर्तन बनाता है, सुराही बनाता है, कुल्हड़ बनाता है, ठीक है, वो क्या है? पॉटर है। ठीक है, और वो क्या कहलाएगा? आर्टिजन कहलाएगा, वो आर्टिस्ट नहीं कहलाएगा, वो आर्टिजन कहलाएगा। ठीक है, तो अंडरलाइन वर्ड को आप ज़रूर देखें। ठीक है, तो बेसिक जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं वो ये है कि ये जो अलग-अलग जो अंडरलाइन वर्ड आप देख रहे हैं, इनका जो ओरिजिन, जो ओरिजिन वर्ड है वो सेम है, A R T, A R T.
ठीक है, इससे फिर ये अलग अलग वर्ड बने हैं। थर्ड वर्ड हम देख लेते हैं। थर्ड क्या है? आर्टिस्ट है, अ परफॉर्मर इन सिंगिंग और dancing. The Pinaka company has many artist. जो पिनाका कंपनी है उसके पास कई आर्टिस्ट हैं, मतलब उसके पास में सिंगर्स और डांसर्स होंगे, वो जो है मिला करके क्या कहलाएंगे? आर्टिस्ट कहलाएंगे। ठीक है, अगला वर्ड देखते हैं, आर्टिस्टिक, आर्टफुल एंड आर्टिफिशियल। तो ये जो तीनों वर्ड हैं ये भी A R T, A R T और ए आर टी इस तरह से बने हैं। तो आर्टिस्टिक, आर्टफुल, आर्टिफिशियल क्या मीनिंग है या किस तरीके से इसको यूज में लेते हैं वो हम देखते हैं। आर्टिस्टिक होता है ब्यूटीफुल, आर्टफुल होता है क्लेवर, और आर्टिफिशियल मतलब नॉट नेचुरल, नॉट नेचुरल, जो प्राकृतिक नहीं है वो आर्टिफिशियल है। आर्टफुल जो है वो क्लेवर है, आर्टिस्टिक है वो ब्यूटीफुल है। तो पेंटिंग इज आर्टिस्टिक, जो पेंटिंग है, चित्रकारी है, वो क्या है? ब्यूटीफुल है, आर्टिस्टिक है। ठीक है, सेकंड सेंटेंस देखते हैं आर्टफुल के लिए। I succeeded by artful means, मैं सफल हुआ किसके द्वारा हुआ? आर्टफुल मीन्स के द्वारा, मतलब जो क्लेवर मीन्स हैं उसके द्वारा हुआ। ठीक है ना, जो मेरे तरीके थे, जो मेरे काम करने के जो तरीके थे, ठीक है ना, उसमें क्लेवरनेस थी। ठीक है, यानी मैं क्लेवर था, ठीक है, इसलिए मैं सफल हो सका या सफल हुआ, तो आर्टफुल मीन्स हो गया। ठीक है, जनरली हम क्लेवर मीन्स भी कर सकते थे, यहाँ पर क्लेवर लिख दें, बट ये वर्ड अपने आप में एक अलग वर्ड हो गया, अच्छा वर्ड हो गया। ठीक है ना, तो आर्टफुल। आर्टिफिशियल मतलब not natural. Our modern life has become artificial, कि हमारा जो आज का जो जीवन है, आधुनिक जीवन है, वो क्या हो चुका है? आर्टिफिशियल हो चुका है, यानी कि वो नेचुरल नहीं रहा। ठीक है ना, तो हमारे आसपास हम लोग जो चीज़ें यूज़ में लेते हैं, जिस तरह का हमारा लाइफ स्टाइल है, वो एक आर्टिफिशियल बनता जा रहा है काफ़ी कुछ। ठीक है, और कुछ भी चीज़ें हो सकती हो, आप इन वर्ड को अपने अलग-अलग तरीके के सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं जैसा आप चाहें, बट उनका जो मीनिंग है, ठीक है ना, वो वहाँ पर एडजस्ट होना चाहिए। इस बात का आप ज़रूर ज़रूर ध्यान रखिए। अगले वर्ड देखते हैं, बेनिफिशियल एंड बेनिफिशिएंट। ठीक है ना, बेनिफिशियल का मतलब होता है यूजफुल यानी उपयोगी। अब ये जो वर्ड है वो थिंग्स के लिए अप्लाई होता है, अप्लाई टू थिंग्स। ठीक है, मतलब कोई भी वस्तु हमारे लिए किस प्रकार से यूजफुल है, ठीक है, वो बेनिफिशियल है हमारे लिए, वो बेनिफिशिएंट नहीं है। बेनिफिशिएंट जो होता है वो है काइंड यानी अप्लाई टू पर्सन्स, यानी कि व्यक्तियों के लिए। कोई भी पर्सन हमारे लिए बेनिफिशियल नहीं हो सकता, वो हमारे लिए बेनिफिशिएंट हो सकता है, हमारे प्रति बेनिफिशिएंट हो सकता है, काइंड हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन कोई वस्तु है, कोई थिंग्स है, वो बेनिफिशियल हो सकती है। ठीक है, सेंटेंस आप देखिए इसमें, Safety rules are beneficial for us, जो सुरक्षा नियम होते हैं वो हमारे लिए क्या होते हैं, यूजफुल होते हैं। तो सुरक्षा नियम कोई व्यक्ति नहीं है, इसको हम थिंग्स की जो कैटेगरी है उसमें हम रख सकते हैं, ठीक है ना। रोज जो रोड सेफ्टी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं ऐसे रूल्स, ठीक है। या और कोई भी चीज़ें और कोई भी वस्तुएं जो हमारे लिए उपयोगी हैं, हम उनको भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। वो हमारे लिए क्या हैं, बेनिफिशियल हैं। बेनिफिशिएंट मतलब होता है kind, okay. He is beneficent to me, वह मेरे प्रति क्या है, दयालु है। He is beneficent to me, वह मेरे प्रति दयालु है। बेनिफिशियल नहीं है वो, ठीक है ना, बेनिफिशिएंट है, ठीक है। तो आप ये जो वर्ड हैं इनके डिफरेंसेस को आप ज़रूर ज़रूर ध्यान रखें कि किस प्रकार से ये वर्ड यूज़ में लिए जाते हैं, ठीक है ना। तो ये हमको काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। अगले वर्ड हम देखते हैं, सेरेमोनियस और ceremonial. Ceremonious and ceremonial. Ceremonious क्या है? एन एक्सेस ऑफ फॉर्मेलिटी, और सेरेमोनियल यानी रिलेटिंग टू राइट्स और सेरेमनीज, ठीक है। अब ये वर्ड भी जो है आप देखिए C E R E C E R E, ठीक है। तो इनका जो ओरिजिन हुआ है वो सेम वर्ड से हुआ है, मीन्स ये पैरोनिम्स हो गए, ठीक है। सेरेमोनियस का मतलब हो गया एन एक्सेस ऑफ फॉर्मेलिटी, यानी कि जहाँ पर औपचारिकता हो, ठीक है ना, फॉर्मेलिटी है, औपचारिकता है, तो वो सेरेमोनियस है, ठीक है। और सेरेमोनियल का मतलब हो गया कि भाई कोई भी हमारी जो परंपरा है या हमारे कुछ धार्मिक अनुष्ठान भी हो सकते हैं, उनसे रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है, वो सेरेमोनियल होगी। सेंटेंस किस प्रकार से लिखा जाएगा वो देखते हैं। A friend should not be ceremonious, कि भाई एक मित्र को सेरेमोनियस नहीं होना चाहिए, मतलब वो फॉर्मल नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, सेरेमोनियस नहीं होना चाहिए। Should not be formal, should not be ceremonious. और सेरेमोनियल, हाँ, ceremonial dress is very beautiful, उसकी जो पारंपरिक जो पोशाक है वो क्या है, सुंदर है, तो सेरेमोनियल। तो आप इन अंडरलाइन वर्ड को देखें किस तरीके से इनको यूज़ किया गया है, ओके। तो इस तरह अगर हम साथ साथ प्रैक्टिस करते रहेंगे और एक नोटबुक लेकर बैठ जाएं और इस तरीके के सेंटेंसेस हम खुद लिखें, बनाएं, ठीक है ना, तो इससे हमारे अंदर और इम्प्रूवमेंट आएगा। और इसी तरह की जो क्लासेस आप देखना चाहते हैं तो चैनल पर जाइए, वहाँ पर आपको अलग-अलग प्लेलिस्ट मिलेंगी और वहाँ पर जाकर आप ज़रूर ज़रूर देखिए। अगला सेंटेंस लेते हैं, confident and confidant, C O N F C O N F, ठीक है ना, लास्ट में डी ई एन टी और डी ए एन टी, बहुत ही माइनर डिफरेंस है इन दोनों में। कॉन्फिडेंट का मतलब क्वाइट श्योर है और कॉन्फिडेंट का मतलब है one who is interested with the secret, ठीक है ना, क्वाइट श्योर कि भाई जो बिल्कुल श्योर है वो निश्चित है, कॉन्फिडेंट है, ठीक है। और कॉन्फिडेंट का मतलब हो गया कि भाई जिस पर भरोसा किया जा सके। आप उसको कुछ बात बताएं, अपना कुछ रहस्य बताते हैं तो आप उस पर भरोसा कर सकते हैं, आप उसको अपना कॉन्फिडेंट बना सकते हैं, ठीक है ना। भरोसा उस पर किया जा सकता है तो वो कॉन्फिडेंट है, ठीक है। सेंटेंस आप देखिए, सेंटेंसेस में जब हम यूज़ करेंगे उस वर्ड को, पर्टिकुलर वर्ड को, तो हमें उसका जो मीनिंग है और ज़्यादा क्लियर हो जाता है। He is confident about his success, वो अपनी सफलता के लिए क्या है, कॉन्फिडेंट है, सफलता के प्रति कॉन्फिडेंट है, ठीक है ना। और it is not safe to make him your confidant, कि भाई उसको अपना कॉन्फिडेंट बनाना सुरक्षित नहीं होगा, यानी कि उसको आ, अपना रहस्य बताना हमारे लिए सुरक्षित नहीं होगा, तुम्हारे लिए सुरक्षित नहीं होगा, ठीक है ना। तो स्पेलिंग को ज़रूर देखें, इन वर्ड्स को देखें, ठीक है, किस तरीके से हम सेंटेंसेस में यूज़ कर रहे हैं उस चीज़ को नोट करें। Continuous and continual, continuous and continual, ठीक है, C O N T I, C O N T I, ठीक है, सेम ही वर्ड से इनका ओरिजिन हो रहा है। कॉन्टिन्यूअस मतलब विदाउट ब्रेक और गैप, जो लगातार है, जिसमें जो है गैप नहीं है, ब्रेक नहीं है, वो कॉन्टिन्यूअस है। और कॉन्टिन्यूअल का मतलब है without sorry with occasional breaks, यानी रुक रुक करके, ओकेजनल ब्रेक्स आ रहे हैं, रुक रुक करके आ रहा है। और ऊपर वाला जो वर्ड है कंटिन्यूअस, विदाउट ब्रेक और गैप है, है ना। सेंटेंस देखिए, Rainfall is continuous in India in August, कि भाई जो है भारत में अगस्त में बरसात कंटिन्यूअस होती है, ठीक है ना, रेनफॉल होता रहता है, लगातार होती है, विदाउट ब्रेक होती रहती है, विदाउट गैप होती रहती है, कंटिन्यूअस होती है। Continual, street dogs keep continual barking at night, कि भाई कुत्ते जो हैं, जो गली के कुत्ते हैं, वो रात को भौंकते हैं, लेकिन भौंकते कैसे हैं वो, कॉन्टिन्यूअल बार्किंग है उनकी, यानी भौंकते हैं फिर रुक जाते हैं, भौंकते हैं फिर रुक जाते हैं, फिर भौंकते हैं, तो ये एक ओकेजनल ब्रेक्स है ना, लगातार नहीं है, लगातार नहीं भौंक रहे हैं, भौंकते हैं फिर रुक जाते हैं, फिर भौंकते हैं फिर रुक जाते हैं, तो ये कॉन्टिन्यूअल, ठीक है, मतलब समझ में आ रहा है आपको, इजी है, ठीक है। अगले वर्ड देखते हैं, चाइल्डिश और चाइल्ड लाइक। अब चाइल्डिश और चाइल्ड लाइक दोनों ही एक तरह से वही बचकाना है ना, बचपन से संबंधित ये वर्ड हो गए, ठीक है ना, बच्चों की तरह से। कैसे? बच्चों की तरह। अब चाइल्डिश जो वर्ड है used in a bad sense, यानी कि इसका जो अर्थ निकलता है वो थोड़ा सा बैड होता है, मतलब बैड जैसे सिली है ना, मूर्खतापूर्ण हो गया, ठीक है ना, तो ये बैड सेंस हो गया, ठीक है। चाइल्ड लाइक जो है वो used in a good sense, यानी इनोसेंट है, सिंपल है, ठीक है, तो ये गुड सेंस में आता है, ठीक है। सेंटेंस देखिए तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा इसका meaning. Your habits are childish, कि भी आपकी जो आदतें हैं वो कैसी हैं, चाइल्डिश हैं। अगर हम ऐसा कहते हैं योर हैबिट्स आर चाइल्डिश, मतलब कि आपकी जो हैबिट्स हैं वो मूर्खतापूर्ण हैं, यानी आप मूर्खतापूर्ण हरकतें करते हैं, आपकी आदतें ऐसी हैं।
ठीक है। और चाइल्ड लाइक मतलब his childlike simplicity pleased everyone, कि उसकी जो बच्चों की तरह, बच्चों के समान जो एक सिंप्लिसिटी है वो सबको खुश कर देती है। तो चाइल्ड लाइक एक अच्छे सेंस में, गुड सेंस में यूज़ में आता है और चाइल्डिश एक तरह से थोड़ा सा बैड सेंस में यूज़ में आता है, ठीक है। तो किस तरीके से हम यूज़ कर रहे हैं वो आप ज़रूर ज़रूर नोट करते जाएं। ओके, डिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट, ठीक है, D E P E N D, D E D E P E N D, E N T और ए एन टी, ठीक है। फर्स्ट जो वर्ड है डिपेंडिंग अपॉन, यानी किसी पर निर्भर, ये एक एडजेक्टिव है, विशेषण है, ठीक है। और डिपेंडेंट जो सेकंड वर्ड है वो डिपेंडिंग ऑन अदर्स, एक नाउन है, एक संज्ञा है, ठीक है। सेंटेंस देखिए, we are completely dependent upon your help, हम क्या हैं, आपकी ही मदद पर निर्भर हैं, कंप्लीटली डिपेंडेंट हैं। और सेकंड जो वर्ड है the dependent of employees are granted freeship, कि जो एम्प्लॉयज़ के जो डिपेंडेंट है यानी एम्प्लॉयज़ पर निर्भर जो हैं, जो भी लोग निर्भर हैं, ठीक है ना। तो ये बिकॉज ये नाउन है, ठीक है, तो नाउन कोई भी पर्सन, कोई थिंग्स वगैरह हो सकती हैं। तो dependent of employees are granted freeship. Elemental and elementary, elemental, elementary, elemental का मतलब रिलेटिंग टू एलिमेंट्स, यानी जो एलिमेंट्स से रिलेटेड है। अब एलिमेंट्स में बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है ना, जो मटेरियल्स हैं, ठीक है। अब उसमें कोई पहाड़ भी हो सकता है, नदी भी हो सकती है, तालाब भी हो सकता है, पानी हो सकता है, एयर हो सकती है, ये सब एलिमेंट्स की जो कैटेगरी में काउंट हो जाएंगे। और एलिमेंट्री का मतलब होता है प्राइमरी, प्रारंभिक, प्राइमरी। सेंटेंस देखिए, they reached on the Mount Everest in spite of elemental difficulties, वे माउंट एवरेस्ट पर पहुंचे इन स्पाइट ऑफ यानी के बावजूद, किसके बावजूद, एलिमेंटल डिफिकल्टीज यानी उ-, उनके रास्तों में जो रुकावटें आ रही थी, जो भौतिक रुकावटें आ रही थी, जो एलिमेंटल डिफिकल्टीज आ रही थी, ठीक है ना, उसके बावजूद वो माउंट एवरेस्ट पर पहुंचे। और एलिमेंट्री यानी primary, elementary education is free in India, कि जो प्रारंभिक शिक्षा है, एलिमेंट्री एजुकेशन है, भारत के अंदर क्या है, फ्री है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये आप अलग-अलग वर्ड देख रहे हैं, इनका जो ओरिजिनल जो वर्ड है, जिन, जिससे इनका ओरिजिन हुआ, जिससे वो बने हैं, ठीक है ना, वो सेम है, बट आगे जा कर के कुछ स्पेलिंग में डिफरेंस आता है, जिससे उनके मीनिंग में भी डिफरेंस आ जाता है, उनके यूज़ करने के तरीके में डिफरेंस आ जाता है। So these are the paronyms, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा कि हमारी जो english vocabulary है, जो हमारी वर्ड पावर है, वो काफ़ी एनहेंस हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, और जिससे हमारी जो english लैंग्वेज है, ठीक है, वो भी हमारी काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगी। और ये जो, अ, vocabulary है, ये आपको कंपटीशन एग्जाम्स में भी काफ़ी हेल्प करने वाली है, ठीक है।
सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आते हैं, अच्छे लगते हैं, पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगता है, तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अपने फ्रेंड्स में, अपने दोस्तों में उसको शेयर कीजिए। Remedial classes by Naveen Saxena channel पर जाइए, वहाँ पर आपको अलग-अलग प्लेलिस्ट मिलेंगी टॉपिक वाइज, आप ज़रूर ज़रूर वो वीडियो देखिए। Thank you very much.